सुप्रभात बच्चों, मैं Cosmos Castle International School की शिक्षिका आपका स्वागत करती हूँ। आज हम कक्षा नौवीं के स्पर्श भाग एक के पाठ दस रहीम के दोहे का पठन एवं अर्थ सहित व्याख्या करेंगे। बच्चों, रहीम के दोहे पढ़ने से पहले हमें रहीम जी के विषय में जानना आवश्यक है। आइए हम उनके विषय में जानते हैं। रहीम जी का जन्म लाहौर में 17 दिसंबर 1556 में हुआ था। इनका पूरा नाम अब्दुर रहीम खान खाना था। ये बादशाह अकबर के नौ रत्नों में से एक थे। इन्होंने अपनी रचनाओं द्वारा लोगों को भक्ति का मार्ग एवं नीति ज्ञान दिया। इन्होंने ब्रज, अवधी, अरबी, फारसी, तुर्की और हिंदी भाषा का प्रयोग किया। रहीम जी के काव्य में भक्ति, श्रृंगार, शांत एवं हास्य रस का प्रभाव दिखता है। इनकी मुख्य रचनाएँ रहीम दोहावली और राग पंचाध्यायी है। आइए बच्चों, अब हम रहीम के दोहे का पठन कर उसके अर्थ को समझने का प्रयास करेंगे। पहला दोहा है, रहीमन धागा प्रेम का मत तोड़ो चटकाए, टूटे से फिर न मिले मिले गांठ पर जाए। यहाँ पर चटकाए का अर्थ है झटके के साथ, परी जाए, पड़ जाती है। अब हम इसके अर्थ को समझने का प्रयास करेंगे। रहीम जी कहते हैं कि प्रेम रूपी धागा यदि एक बार टूट जाए तो दोबारा पहले की तरह नहीं हो पाता, और यदि उसे जोड़ा भी जाए तो उसमें गांठ पड़ जाती है।
कहने का तात्पर्य है, प्रेम संबंध इतने नाजुक होते हैं कि इसे बिना सोचे समझे तोड़ना नहीं चाहिए, क्योंकि टूटे हुए संबंध को यदि पुनः जोड़ा भी जाए तो उसमें पहले जैसी मिठास और मधुरता नहीं रह जाती। बच्चों, अब हम दूसरे दोहे का पठन करेंगे। दूसरा दोहा है, रहीमन निज मन की बिथा, मन ही राखो गोय, सुनि अठिलेहे लोग सब, बाटि न लेहे कोय। यहाँ पर निज का अर्थ है अपना, बिथा दुख, गोय का अर्थ है छिपा कर, अठिलेहे मजाक उड़ाना, कोई कोई भी। यहाँ रहीम जी कहते हैं कि मनुष्य को अपने मन का दुख या अपनी व्यथा अपने मन में ही छिपा कर रखनी चाहिए, लोगों के सामने व्यक्त नहीं करना चाहिए, क्योंकि लोग उस दुख को सुनते हैं और उसका मजाक उड़ाते हैं। कोई भी उसके दुख को दूर करने का प्रयास नहीं करता। आइए बच्चों, अब हम तीसरे दोहे का पठन करेंगे। एके साधे सब सधे, सब साधे सब जाय, रहीमन मूल ही सींचिबो, फूले फले अघाय। यहाँ पर साधे का अर्थ है साधने पर, सधे सध जाते हैं, जाय चले जाते हैं, मूल ही जड़ को, फूले फूलों से लद जाना, अघाय तृप्त। अब हम इसके अर्थ को समझने का प्रयास करेंगे। यहाँ रहीम जी कहना चाहते हैं कि जिस प्रकार पेड़ की जड़ को पानी देने से उससे फूल और फल प्राप्त होता है, उसी प्रकार मनुष्य को एक ही ईश्वर या परमात्मा की पूजा या आराधना करनी चाहिए। उसी से उसकी सारी मनोकामना व इच्छा पूर्ण हो सकती है। कहने का तात्पर्य है, मनुष्य को एक समय में एक ही कार्य करने चाहिए, तभी उसके सारे कार्य पूर्ण हो सकते हैं।
आइए बच्चों, अब हम चौथे दोहे का पठन करेंगे। चित्रकूट में रमी रहे रहीमन अवध नरेश, जा पर विपदा पड़त है सो आवत यह देश। यहाँ पर रमी रहे का अर्थ है रम गए या रह गए। अवध नरेश अयोध्या के राजा राम, जा पर जिस पर विपदा संकट या मुसीबत। यहाँ पर रहीम जी चित्रकूट की महिमा का वर्णन करते हुए कहते हैं कि चित्रकूट अत्यंत ही मनोरम वह धार्मिक स्थान है। यहाँ पर अवध के राजा राम चौदह वर्ष अर्थात वनवास में आकर रहे थे। इसलिए कहते हैं कि जब किसी पर संकट या मुसीबत आती है तो वह शांति पाने के लिए इस स्थान पर चला आता है। आइए बच्चों, अब हम पांचवें दोहे का पठन करेंगे। पांचवा दोहा है, दीर्घ दोहा अरथ के आखर थोरे आही, ज्यो रहीम नट कुंडली सिमटी कूदी चढ़ी जाही। यहाँ पर दीर्घ का अर्थ है लंबा, आखर मतलब अक्षर, थोड़े थोड़े, नट कलाकार, कुंडली घेरा, सिमटी सिकुड़ कर चढ़ी निकल। अब हम इसके अर्थ को समझने का प्रयास करेंगे। रहीम जी दोहे की विशेषता बताते हुए कहते हैं कि जिस प्रकार नट कुंडली मारने की कला में सिद्ध होने के कारण ऊपर चढ़ जाता है, अर्थात ऊंची छलांग लगाते समय वह अपने शरीर को सिकोड़ लेता है जिससे वह ऊंचा कूद सके। उसी प्रकार दोहे में कम अक्षर होते हैं, ये देखने में छोटे होते हैं, परंतु उनके अर्थ बहुत ही गहरे होते हैं। अब हम छठवें दोहे का पठन करेंगे। छठवां दोहा है, धनी रहीम जल पंकज को लघु जिय पियत अघाय, उदधि बढ़ाई कौन है, जगत पियासो जाए। यहाँ पर धनी का अर्थ है धन्य, पंक का अर्थ कीचड़, लघु जीव छोटे जीव या सूक्ष्म जीव, पियत पीकर, अघाय जिसका अर्थ है तृप्त, उदधि समुद्र, जगत संसार, पियासो प्यासा। अब हम इसके अर्थ को समझने का प्रयास करेंगे। रहीम जी कहते हैं कि कीचड़ का जल बहुत धन्य है, क्योंकि उसका जल पीकर छोटे मोटे कीड़े मकोड़े तक अपनी प्यास बुझा लेते हैं, परंतु सागर में विशाल जल संग्रह होने के बावजूद उसके पानी से किसी की भी प्यास नहीं बुझ सकती। कहने का तात्पर्य है, समुद्र का पानी खारा होने के कारण पिया नहीं जा सकता। अब हम सातवें दोहे का पठन करेंगे। सातवां दोहा है, नाद रिझितन देत मृग, नरधन हेत समेत, ते रहीम पशु से अधिक, रीझेहु कछु न देत। यहाँ पर नाद शब्द का अर्थ है ध्वनि, रिझी मोहित होकर, तन शरीर, हेत कल्याण, समेत सहित। अब हम इसके अर्थ को समझने का प्रयास करेंगे। यहाँ पर रहीम जी कहते हैं कि जिस प्रकार मृग अर्थात हिरण मधुर तान पर मोहित होकर शिकारी के हाथों में स्वयं को सौंप देता है, उसी प्रकार मनुष्य किसी की कला पर मुग्ध या मोहित तो होता है, परंतु उसे कुछ नहीं देता है। कहने का तात्पर्य है कि मनुष्य पशु से भी हीन है। वह कला पर मोहित तो होता है, पर उसे कुछ नहीं देता। अब हम आठवें दोहे का पठन करेंगे और उसके अर्थ को समझने का प्रयास करेंगे।
आठवां दोहा है, बिगरी बात बने नहीं, लाख करो किन कोय, रहीमन फाटे दूध को, मथे न माखन होय। यहाँ पर बिगरी बात का अर्थ है बिगड़ी हुई बात। करो किन कोय, कोई कुछ भी क्यों ना करे। फाटे फटा हुआ, मथे यानी मथना। यहाँ पर रहीम जी कहना चाहते हैं कि जिस प्रकार फटे दूध को मथने से मक्खन नहीं निकलता, उसी प्रकार यदि कोई बात बिगड़ जाती है तो वह बात दोबारा नहीं बनती। कहने का तात्पर्य यह है कि बात को बिगड़ने से पहले ही संवारने का प्रयास करना चाहिए, वरना उसके दुष्परिणाम भुगतने के लिए तैयार रहना चाहिए। बच्चों, उम्मीद है कि आपको दोहे के अर्थ समझ में आ रहे होंगे। धन्यवाद।